शारा धुनी आये दिनेर बरता कुरते प्रोचारो प्रोशार कुरन हदी सेरा लोके शोन वायान भाया मार आउमय काछे देखे नाउना मदनी मदीने वाले प्रेमिर शोधा पान कराउना मदनी मदीने वाले आउमय अचे देखे नाउना मदनी मदीने वाले जाखन हावे तो मर दीदार ताखनी दे हावे आमार आमर शापोने अशोना मदनी मदीने वाले मुझे दर पे तुम बुलाना मदनी मदीने वाले मुझे इश्क भी पिलाना मदनी मदीने तेरी जब के दीद होगी आपा तेरी जब के दीद होगी कौन आशीक नहीं चाहता कौन आशीक रसूल नहीं चाहता के उसे मुस्तफा करीम कौन नहीं चाहता हर मुसल्मान आशीक रसूल की ये ख्वाइश होती है और होनी चाहिए कि मैं अल्ला के प्यारे रसूल सल्ल लाहु आशीक रसूल की जियारत कर सको कि हदीस में आता है जिसने प्यारे आखा सल्ल लाहु लिए वसल्म की ख्वाब में जियारत की तो उसे रसूल पाक ही की जियारत की कि शेतान आखा के चेहरे में नहीं आ सकता या रब तेरे महबूब का जल्वा नजर आए उस नूरे मुझस्सम का सरापा नजर आए एक आश कभी ऐसा भी हो खौब में मेरे हूँ जिसकी गुलामी में वो आखा नजर आए इन आखों का वरना कोई मसरफ ही नहीं है नहीं इन आखों का और कोई मकसद ही नहीं इस्तिमाल ही नहीं है कि आखा तुम्हारा रुखِ जेबा नजर आए सहभा एकराम आखा को देख देखे जिया करते थे अगर जियारत ना होती तो परिशान हो जाते थे उन्हें ना देखा तो किस काम की है ये आखे उन्हें ना देखा उन्हें ना देखा तो किस काम की है ये आखे की देखने की है सारी बहर आखों में की है सारी बहर आखों में कुछ ऐसा कर दे मेरे के दिगार आखों में ना कोई अमल है दिखाने के काबिल ना मुझे तुम्हारे दिखाने के काबिल पर लगाते गो उसका भी सीने से आखा जो होता नहीं मो लगाने के काबिल की देखने की है सारी बहर आखों में कहां का मनसब कहां की दालत कसम खुदा की है ये हकीकात जीने बुलाया है मुस्तफा ने वही मदिने को जा रहे हैं और पने का जाने का फिर बहाना कगेगा कर कोई दिवाना चलो दिवाने तुम्हें मदिने मदिने वाने बुला रहे हैं की दिखने की है सारी बहर आखों में अर आशी के रसूल की तमना होनी चाहिए कि अल्ला के प्यारे रसूल सल्लालाहु आलेही वाली वसल्म की मुझे जियारत नसीब हो और हमारी जिन्दगी में बहुत सारे मकसद होते है इस्पेशलि जब स्टूडेंट्स लाइफ होती है तो एक फीचर फ्लैनिंग्स होती है लेकिन बदकिस्मती यह है कि चुक्के हमारे टॉपिक्स यह नहीं है ज्यादे ऐसी को रात याद नहीं आती कि आप और हम यू रोते रोते सोई हो कि या लला आज रात खुआब आका की जियारत करा देना हम सुबों की प्लैनिंग करके सोते है लेकिन खुआब नींद में जो आता है और आका की जियारत होती है तो उनी चाहिए अब यह के नाजाने किस पकरम फरमा दे यह भी पता नहीं है तो नजाद सफर है ना कोई काम भले है फिर भी मुझे सरकार बुलाएं तो अजब किया मुधाब के रखना के गुनागार बहुत हो लेकिन वो कभी खौब में आएं तो अजब किया मुधाब के रखना के गुनागार बहुत हो मुढ़ाव कि रखना के गुनागार बहुत हूँ मैयत वो मेरी देखने आए तो अजब क्या है मेरी चश्म आलम से चुप जाने वाले तो हमें कब परदा उठी जाए और हमें नबी पाक स्लिए लिए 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 की जियारत हो जाए आला हज़ाद अले रह्मा को जाकती आँखों से जियारत हुई और ऐसे इसे बुज़र गुजरे हैं कि हदिस लिखते थे तो हदिस लिखने के बाद नबी पाक से उस असदीख की तस्तिक क्या करते थे आखा सल्थ स्लिए लिए भुजरेते हैं इसे जानने वाले मिलते हैं कि वी पता चलता है किए तो खौब में सरकार की जहरत हो गई मैं उसको देखता हूँ मैंने कि बस आका आप जिस पर करम फर्मा दें तो अब तमन्ना आपकी भी होगी, मेरी भी है हम सब की तमन्ना होनी चाहिए कि हमें आका स्थालों की जारत हो किसी को घर में बुलाते हैं कि आप घर तश्रीफ लाइए किसी को आप बुलाते हैं कि आप हमारी आँखों में तश्रीफ लाइए किसी को घर में बुलाते हैं तो घर साफ रखते हैं अब आँखों में बुलाना है तो आँखे भी तो साफ रखनी बढ़ेंगी ना जियारत ते रसूल सलल्लाव सलम के तालुक से एक बात बयान करके फिर मैं आगे बढ़ता हूँ बस एक चीज जहन में रहे कि अल्लाप उस हालत में हमें आका की जियारत नसीब करे कि आका हमसे राजी हो यह याद रखिएगा यह हमारे बस में नहीं है यह हमारे बस में नहीं हमारे अख्तियार में नहीं है कि आका सलल्लाव सलम तश्रीफ लाएं और हम आका की जियारत करें हो पता चले आका नाराज है और अगर खुदाना खासता ऐसा हो और आका चले जाएं तो फिर आका को हम पाएं कैसे लाएं कैसे तुम क्यूं ये करते थे तुम क्यूं ये करते थे तुम मुझे दूर्दे पात नहीं परते तुम बेअमली हो करते हो तुम फ़ला करते हो तुमने फ़ला काम किया था आका की बारगा में तुम उम्मती के अमल पेश होते है वो खूब जानते हैं गुनागार की हमारी हालात से बाख़बर है तुमारा मुश्क्कत में पना इन पर गिराँ गुजरता है तो अब ये के आका की जारत की तमना भी है और आँखों को साफ सुत्रा भी रखना है दिल को भी साफ सुत्रा रखना है कि आका आएं मुस्कुराता चेहरा दिखाएं खुश्बू से मौतर मौतर वजूदे पाकी जियारत कराएं चेहरे पाकी जियारत कराएं और जब हम खुआप में जियारत करके उठें तो हम खशाद बशाश खुश हो एक बुज़र की खुआप में आका ने आकर इनके चेहरे पाक को बुसा दिया आका नचुमन के चेहरे को कहते है कही दिनों तक मेरे चेहरे से खुश्बू नहीं जाती थी कि अब शेद चला ये तो कुछ मुज़ू में लेकर चला गया इस तरफ के तेरी जब के दीद होगी जब भी मेरी एद होगी एद खुशी की दिन को केते हैं एद केते हैं खुशी का दिन खुशी होती है इंसान को तो मेरी खुशी होसे उस दिन है जिसे या रसलियल master मुझे आपकी जियरत होगी मैं आपका देदार करूँगा वो एक zoح़बी आजिर होते हैं ता कि जन्नत में तो आपका मकाम बहुत आला होगा अगर वहां मैंने आपकी जियारत ना की तो मैं क्या करूंगा तो जन्नत में भी सरकार की जियारत और सरकार के कुर्ब की तमना होती थी किसी से इर्शाद फर्माया मांग क्या मांगते हो सलिया रभिया अर्फी या रसुलिल्ला जन्नत में आपके खुर्ब अता कर दीजिए मांगने वाले भी तो पिर एसे ही थे ना उनको ये पता था करने वाले की अता तो फिर अता होती है कौन देता है? देने को मूँ चाहिए देने वाला है सचा? हमारा नबी तो मेरे ये स्टुडेंट्स जमा हुएं प्रोफेशनल्स जमा हुएं तो ये एक इश्क रसुल की बात मैंने आपसे की है कि हम इश्क रसुल में यू जीएं कि रसुल पाक सल्लिल्ला अग्यों की मुहबत आपकी चाहत आपकी उल्फत और आपके नाम पर सब कुछ कर जाओंगा वै मेरे तो आप ही सब कुछ है रह्मति आलो मेरे तो आप ही सब कुछ है रह्मति आलो मैं जी रहा हूं जमाने में आप ही के लिए तुमारी याद को कैसे न जिन्दगी समचू यही तो एक सहारा है जिन्दगी के लिए लगी है रोजा आए पुर नूर पर मेरी आँखे तरप राहूं शब रोज हाजरी के लिए तो आका की याद में जीना आका स. अ. अ. के इश्क में जीना इस्पेशली जब आप नोजवान हैं तो हमें तो और जादा नबी अबी पाक श. और staff होनी चाहिए प्यार होना चाहिए पता चले कि नबी पाक श. यूल अ. यू पánt फिया थी यह आपनी किया था आपने यू खाया था आपने यू पिया था अब यू चलते थे, अब यू उटते थे, आका यू बैठा करते थे, मैं भी इसी तरह बैठा करूँगा सरकार सरसलों यू मुस्कुराते थे, मैं भी इसी तरह मुस्कुराया करूँगा क्योंकि मैं तो आका का उम्मती हूँ न, मैं गुलाम हूँ मैं गुलाम हूं मैं गुलाम मुस्तफा हूं मेरी अजमते ना पूछो मैं गुलाम मुस्तफा हूं मेरी अजमते ना पूछो मुझे देख कर जहन्नम को भी आ गया पसीना हम आका के गुलाम है हम आका के उमती है और ये उमत सबसे अफजल उमत है सारकार ﷺ सबसे अफजल नभी है ना तो आपकी उम्मत भी सबसे अफजल उम्मत है आप और हम इस बात पर जितना रश करें अल्ला के जितना शुक्र अदा करें चाहे हम दुनिया के किसी कौने में भी रहें हम अरब दुनिया में हों हम एशिया में हों हम अंगरेस मुलक में हो, कहीं भी हो, एक मुसल्मान के लिए बहुत बड़ी न mitigे है कि वो मुसल्मान है और नबी का अमत लिए, और ये हम अल्ला की अता से हुएं, हमें अल्ला Building की अभूँ है ने हमें इमान की निवान की अता की, सरकार दो जहां صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں آپ کی اتباع میں یہ زندگی گزارنے کی میرے پیار اسلام بھائیوں نیت کر لیں ہماری زندگی کا کوئی پتہ نہیں کب زندگی ختم ہو جائے گی لیکن ایک عشق رسول کی بات یہی ہے کہ ایک عاشق رسول کو جب پتہ چلتا ہے کہ اس کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل کیا تو یہ عمل کرتا ہماری زندگی میں کوئی فرق نہیں پڑتا میں سٹوڈنٹس لائف کو جانتا ہوں سٹوڈنٹس لائف میری بھی گزری ہے کوئی فرق نہیں پڑتا سٹوڈنٹ لائف میں just ایک intentions آپ کی بدل جاتی ہیں اور آپ کا طریقہ کار بدل جاتا ہے اب وہی کھانا کھائیں گے جو کھاتے ہیں سنت کے مطابق کھائیں گے اب وہی کپڑے پہنتے ہیں سنت کے مطابق پہنیں گے اب اسی طرح سوتے ہیں سنت کے مطابق سویں گے اب وہی پانی پیتے ہیں سنت کے مطابق پییں گے کیا فرق پڑے گا اگر ہماری زندگی میں سنتیں آ جاتی ہیں بلکہ فرق نہیں پڑے گا فرق بہت پڑے گا کہ ہماری زندگی سمر جائے گی قدم قدم پر عشق رسول کی خیرات نصیب ہوگی محبت رسول کی خیرات نصیب ہوگی آلہ حضرت لکھتے ہیں جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا یاد اس کی اپنی عادت کیجئے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نہیں بجھے جب دنیا میں تشریف لائے ربی حبلی امتی یا اللہ میری امت مجھے ہبا کر دے قبرِ انوار میں تشریف لے گئے اپنی امت کو یاد کیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو نہیں بھولے اب یہ بدقسمت تھی ہے امتی کی کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عداؤں کو بھول گئے اب دعوت اسلامی آپ کو بلاتی ہے آپ کے ساتھ چلتی ہے بیسیکلی دعوت اسلامی آپ کو یہ یاد دلاتی ہے کہ اے نبی پاک کے غلاموں اے نبی پاک کی امتیوں تمہیں نیوزندگی نبی پاک کے طریقے کار کے مطابق گزارنی ہے یہ دعوت اسلامی کا بڑا سویٹ شارٹ اور سیمپل میسیج ہے کہ آپ اور ہمیں اپنی زندگی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کار کے مطابق گزارنی ہے جیسے ابھی آپ کہا کہ سونا جا جو بھی ہماری لائیو سٹائل ہے اس میں سنتیں آ جائیں گی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا جنت میں نبی پاک کا قرب مل جائے کیا باتیں ہوتی نہیں ہیں تیری سنتوں پہ چل کر میری روح جب نکل کر آقا تیری سنتوں پہ چل کر میری روح جب نکل کر تیری سنتوں پہ چل کر میری روح جب نکل کر چلے تم گلے لگانا آقا چلے تم گلے لگانا مدن مدین والے میں نے امیر سنت کے کئی کلام سنے ہیں کئی کلام پڑھے ہیں کتابوں میں نات خان تو میں نہیں ہوں لیکن جن چند کلاموں کو دنیا میں شہرت ملی ہے ان میں یہ کلام ہے ایسا لگتا ہے کہ یہ کلام قبول بھی ہے مقبول بھی ہے ایسا محسوس ہوتا ہے اتنا میں جب سے دعوت اسلامی میں آیا ہوں تب سے میں یہ کلام سن رہا ہوں اور آشارہ جب بھی سنتے ہیں ایمان تازہ ہو جاتا ہے اس میں اتنا عشق اور محبت اور سرکار سے اتنا لگاو ہے عمیل سنت کا اس کے اندر آقا میں ہی ہوں آقا میں ہی ہوں جیسے نہیں وہ ایک عمتی اپنے نبی کی بارگاہ میں التجائیں کرتا رہتا ہے مجھے تم نہیں بھول جانا میری قبر جگ مگانا تو مجھے بغرب سے بخشوانا تمنہ ہوتی نہ عرضویں دوستو بڑی عرضویں تو ماشاءاللہ اچھا کلام ہے یہ اللہ پڑھتے لینے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تو لکھتے ہیں ہے یہ امید رزاق ہو تیری رحمت سے شہا نہ ہو زندانی دوزخ تیرا بندہ ہوکا یعنی یا رسول اللہ عالی حضرت اپنے بارے میں سرکار کی بارگاہ میں اس کرتے ہیں میں آپ کا گلام ہوں تو مجھے آپ کی رحمت سے یہ امید ہے کیا امید ہے کہ میں جہنم کے قید کھانے میں نہیں جلوں گا کیونکہ میں آپ کا گلام ہوں میں آپ کا گلام ہوں تو آقا کی جب گلامی ہم سب آقا کی گلامی کی بات کرتے ہیں الحمدللہ الحمدللہ لیکن بس یہ کہ میں کہوں گلام ہوں آپ کا وہ کہیں کہ ہم کو قبول ہیں یہی عارضو جو حصور خرو ملے دو جہان کی آبرو میں کہوں گلام ہوں آپ کا وہ کہیں کہ ہم کو قبول ہیں میں کہوں یا رسول اللہ میں آپ کا گلام ہوں تو آقا فرمائے مجھے قبول ہیں یہ گلامی جس گلامی تو ملی ہوئی ہے مگر قبول کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے تو آقا ان کے جو گلام ہو گئے وقت کے امام ہو گئے نام لیوہ جتنے تھے ان کے اونچے نام ہو گئے تو جب بھی مسلمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر چلا آپ کے کردار پاک پر چلا آپ کے عشق اور آپ کی محبت میں جیا اس نے دنیا میں ترقی کی ہے دنیا کی ترقیاں تعالیم پر نہیں ہیں دنیا کی ترقیاں ایمان کامل پر ہیں یہ یاد رکھ لینا مسلمان جب ایمان کامل کے ساتھ تھا دنیا میں اس کی ترقیاں تھی ایجادات یہ کرتے تھے ایجوکیشن میں ان کا نام تھا پرفرمیس میں ان کا نام تھا ورلڈ وائیڈ ان کی پرفرمیس تھی دنیا کے لوگ مسلمانوں کی ایجادات اور مسلمانوں کے کارناموں سے فائدہ اٹھاتے تھے رائٹ اور رونگ آپ نے سٹری پڑھی ہو گیا کیا تھا تعلیم تھی یا ایمان کامل تھا ایمان کامل قرآن کی تعلیم دی حدیث کی تعلیم دی عشق رسول کی باتیں تھیں اور علم کے دروازیں کھلتے تھے الحمدللہ موت کچھ ہوتا تھا تو اللہ پاکہ میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علیہ السید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحمن والصلاة والسلام علیك یا نبی اللہ وَعِلَىٰ آلِكَ وَاصْحَابِكَ یا نور اللہ اللہ پاک کے سب سے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا تم اپنی مجلسوں کو مجھ پر درود پڑھ کر آ راستہ کرو تمہارا درود پڑھنا قیامت کے روز تمہارے لئے نور ہوگا صلو علی الحبیب رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نشات فرمایا یعنی بے شک اللہ پاک نے دین اسلام کو عمدہ اخلاق اور اچھے عامال سے ڈھاں پر رکھا ہے یعنی اسلام کی جو خوبی ہے وہ اچھے اخلاق اور عمدہ عامال اچھے عامال ویل مینرز اور گوڈ ڈیٹس نیک عامال اچھی عامال کے ساتھ اللہ پاک نے اسلام کو دھاپ رکھا ہے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کی تکمیل کے لئے بھیجے گئے آپ فرماتے ہیں مجھے اخلاق کی تکمیل کے لئے بھیجائے اخلاق کو کمپلیٹ کرنے کے لئے بھیجا ہے اور آپ نے اس خوبصورتی کے ساتھ اخلاق کی دعوت دی اور اخلاقیات کو مینرز کو ایک اچھی عمدہ زندگی کو ایک سوشل لائف کو ایک فیملی لائف کو ایمان ہر طرح جو ہم زندگیاں گزارتے ہیں کھاتے ہوئے پیتے ہوئے اس کو ایک اتنی خوبصورتی کے ساتھ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا اور آپ نے اتنا پیارا اپنا انداز پیش کیا کہ اللہ فرمادہ کہ بے شک اللہ پاک نے آپ کو اخلاق کے عظیم مرتبے پر فائز کیا ہے یعنی آپ کے اخلاق کی تعریف آپ کا رب فرماتا ہے ہم کسی کو کہے گیر آپ کے اخلاق بہت اچھے ہیں کتنا مطلب وہ لگتا ہے جس کے اخلاق کی تعریف ان کا رب فرمائے ان کے اخلاق کتنے اچھے ہوں گے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کی تعریف اللہ پاک نے فرمائی امدہ اخلاق اور اچھی عمال کی جب ہم بات کرتے ہیں تو definitely اس کی detail ہے میں تھوڑی سے آپ کو اس کی detail دینے کی کوشش کرتا ہوں کہ کیا مننگ کیا ہے کیا کرے ہم ایسا جس سے ہم کہیں کہ ہم اچھے اخلاق اور ایک نیک عمال والی زندگی گزار رہے ہیں اس کو میں تھوڑا سا کھولنے کی کوشش کرتا ہوں آپ students ہیں professionals ہیں education life سے آپ کا تعلق ہے ہو سکے تو ان چیزوں کو notice کیجئے گا یاد کر لیجئے گا note کر لیجئے گا تو انشاءاللہ تعالی زندگی میں بہت باتیں یہ کام آئیں گے اللہ نے چاہتے ہو سب سے پہلا جو لکھا ہے لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا یہ اچھی اخلاق میں کیا ہے اچھا برت لوگوں کے اچھے اندازیں ملنا ہم آپس میں جب بھی ملیں اچھے اندازیں ملیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنے صحابہ کو پکارتے تھے تو ان کو ان کی قدیت سے پکارا کرتے تھے اچھے نام سے پکارا کرتے تھے جیسے میں ایکزامپل دیتا ہوں آپ میں سے کسی کا نام محمود ارے محمود اے محمود یہ یہ اچھے اخلاق نہیں ہے آپ اگر پکاریں گے محمود بھائی اگر حاجی ہے حاجی محمود کتنا مدہ آئے گا اس کا ہے وہ بھی پیر آگے پیجے دیکھے گا کہ یہ کس کو بولا رہا ہے بھئی ہے میرے وہ اتنی عزت سے کو تو بولاتا نہیں ہے تو آپ اگر کسی کو پکارتے ہیں تو کیسے پکاریں گے اچھے نام سے اچھا برتا ہو آئیے آجا آپ کیا کہیں گے آپ کہیں گے ہماری تو دوستی ہیں فری ہیں فری میں بھی ہمیں اخلاق تو اچھے رکھنے ہیں آپ تو نوجوان ہیں زیادہ تر جو دوستوں میں جھگڑا ہوتا ہے وہ فریشپ کی وجہ سے ہوتا ہے یا آپ کو پتا ہوگا تو لیمٹ تمام تر فریڈم لیمٹیشن کے ساتھ ہوتی ہے یاد رکھئے گا فریڈم ویت لیمٹیشن آئیے بیٹھئے کھالے کھائیے پی لے پیونا پی لیجئے اٹھ جائیے کب آئیں گے اچھا کوئی اچھا اور ماشاءاللہ عزت دار آدمی ہے کب تشریف لائیں گے آپ بولو گے یار یہ تم تھک جائیں گے اتنی عزت سے بات کریں گے تو بنے گا کیا انشاءاللہ آخرت اچھی ہو جائے گی یہ کرنا پڑے گا ہمارے جگڑیں ختم ہو جائیں گے ہمارے اخلاق اچھے ہو جائیں گے ہمارا کردار اچھا ہو جائے گا لوگوں کے ساتھ اچھے برتاؤ سے اتنا فرق پڑتا ہے میں واقعہ پڑھ رہا تھا کہیں تو اس میں ایک شخص نے اسلام قبول کر لیا چاہے وہ تھا شرابی اور غیر مسلم تھا لیکن ایک مسلمان کے اچھے اخلاق کی وجہ سے وہ ایمان لے آیا اب وہ ایک الگ واقعہ ہے چونکہ وقت ٹائم کم ہے تو میں ایک اور طرف لے کے جا رہا ہوں آپ کو تو وہ ایمان لے آیا اچھا وہ جو ایمان لے آیا تو اس کا جو گھر تھا وہ نون مسلم کمیونٹی تھی اور اس کے والد جو تھے وہ مسلمانوں سے نفرت کرتے تھے ایک تھا اس کا مزاج اچھا جیسے وہ مسلمان ہوا تو باپ کی جو نفرت تھی وہ بڑھ گئی اب باپ اس کو لفٹ نہ کر رہا ہے باپ تھا ویلچیر پر مگر چونکہ وہ مسلمان ہو گیا تھا تو اس سے مسلمان کے اخلاق مسلمانوں کے مینرز والد ما رشتہ داروں کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے وہ سپڑھ رہا تھا وہ تو وہ کیا کرتا کہ وہ اپنے والی صاحب کی ویلچیر پکڑتا تھا والی صاحب کو ویلچیر چھڑوا دیتے وہ دوائی دیتا تھا والی صاحب سے دوائی نہیں پیتے کہ تو مسلمان کی ہو گیا مگر اس کو گصہ نہیں آتا تھا وہ اپنے والی صاحب پر شفقت کرتا محبت کرتا پیار کرتا اچھا والی صاحب آہستہ آہستہ نوٹس کر رہے تھے وہ ایک بات نوٹس کر رہا تھا کہ جب سے یہ مسلمان ہوا ہے تب سے یہ میرا تو خیال لگتا ہے مگر اس کے بھائی تو میرا پہلے بھی خیال نہیں رکھتا تو اب بھی نہیں رکھتے تو یہ اس کے اندر ایک تھوٹ پیدا ہوئی کہ کچھ تو ہے جو اس کے اندر کیونکہ پہلے بھی تو یہ لڑکا تھا میری ویلچر پکرتکتا نہیں تھا میں بلاتا تھا تو آتا نہیں تھا لیکن جب سے یہ مسلمان ہوا ہے میری ویلچر پکرتا ہے میں اس کو ڈانٹا ہوں تب بھی نہیں مانتا میں اس کو جھاڑتا ہوں تب بھی نہیں مانتا میں اس کو گصہ کرتا ہوں تب بھی نہیں مانتا دوائی پوچھتا ہے پانی پوچھتا ہے ये सारा करता है, मैं बीमार, मुझे बिस्तर पर डाल देता है, मुझे बिस्तर से उठा देता है, जब से मुसल्मान हुआ है, तब से इसका अंदास बदल गया है, थोड़े दिन लगे थे, इसका बाप भी कलिमा परकर मुसल्मान हुआ है, अखलाक, अगर हमारे अखलाक अच पर अद्दीन पर अमल कर रहा है तो लोगों के साथ अच्छा बरता हो यह याद कर लें आप आपको शुरू में करने बेठेंगे जैसे आज आज आप इस्तिमा में आएंगे अब आप यहां से जाएंगे अब जैसे रश होता है थका मार मार कर निकलेंगा आप रुक जाएंगे चलना रहें नहीं है लोगों को तकलीफ होगी तो लोगों के यार क्या हो गया तुझे बोला मैं बस I'm trying to change myself मैं कोशिश करूँ अपने आपको change करने के यह overnight नहीं हो जाएगा it's take time क्योंकि अब हमारी आदते जो खराब हैं वो इतनी overnight नहीं बदल जाएंगी कि हम सुबह उठेंगा तो हमारा सारा software चेंज हो गया होगा हमारा new virgin आगया होगा नया update आगए होगा अब upgrade हो गया होगा यह नहीं इतना यह किसी वली की निगासे तो हो सकता है बाकी जर्नली यह practice जिसको कहता है जर्नल प्रैक्टिस टेक टाइम आदते इतनी जल्दी नहीं बदलती है सबसे पहले तो mind बनेगा कि आपका मेरा mind बन जाए कि मेने लोगों के साथ अच्छा बरताओ करना है इज़त से जो चाता है कि उसकी इज़त की जाए उसको चाहिए कि लोगों की इज़त करे इस्पेशली वाले देन की जब आप घर जाएं जिस अभी आप घर जाएंगे तो अम्मी का हाथ चुमे अबू का हाथ चुमे मेभी devil shock क्या हो गए तबीयत तो सही है बखार बखार तो नहीं है तुझे आज हाथ चुमरा है जो कहना मैं मैं चेंज करनी myst Momi कर दौा करें तौये немे तौ बीमार हो गए है का मैं बीमार था अब मैं सही हो रहा हूं अब अपनी तबीयत सही हो रही है कहा गया था मैं दाद इस्तामे के इश्टे मा में गया था मुझे कहा था कि जा कर अपनी अम्मी का हाथ चुमना और अबू आए ना तो खड़े हो जाना खड़े हो जाना तो शाद अबू को जटका लगेगा केरियत तो है तो अब नहीं यह अच्छे अखलाग की सिखने पड़ेंगे आप देखिए अल्लापाक के सबसे आखरी नभी सल्लालाई लिवाली वाली वसल्म जब अपनी बीटी खातुन जन्नत बीबी फात्मा रदियलाओ ताला अना के घर तश्रीफ ले जाते तो आप क्या करती हैं जैसे ही बाबाजान तश्रीफ लाते आप खड़ी हो जाया करती थी बढ़कर बाबाजान के हाथ चुमा करती थी यह बेटी करती थी जब खातुन जन्नत बीबी फात्मा रदियलाओ ताला अना जब सरकार सल्लाब सल्म के पास हाजिर होती घर पर तो रसूल पाक सल्लाब सल्म जो बेटी आती तो बेटी के इस्तक्बाल के लिए खड़े हो जाते थे यह उम्मत की तालीम है मेरे प्यारे इस्टाइब भाई अम्मत की तालीम है आज तो अपने यह बैठे रहते हैं अभी बुलाती है आ रहा हूँ आ रहा हूँ आ रहा हूँ ना क्या है क्या है क्यूं बुला रही है यह मां के साथ हम बात करते है क्या मां इसलिए है क्या बाप इसलिए है तो यह हमारा अंदास नहीं होना चाहिए अपने फैमिली में अपने भाईों के साथ भेनों के साथ हमार तो ये है कि दोस्त अगर हमारी कोई जिस ले ले अरे हाँ हाँ तुमारे ले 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 भाई ले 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 अबे चल तेरे ले ले नहीं लाया अब भाई के साथ ऐसा भाई को डांटता है दुनिया को बांटता है इस नोट फेर इस जो ब्रिट रिशन आपका भाई है उसको जादा हक है उसका कि आप उसके साथ जादा शफकत करें आप उसको जादा महबबत करें जादा प्यार करें बाप कहेंगे या रभी वे जाओं गा तो मेरा भाई तो मेरे साथ नहीं करेगा अब उसको याद कर लेना कि जो मुसल्मान हुआ अच्छे अखलाक दिखाए तो गेर मुसलिम बाप भी मुसल्मान हो गया आप घर जाके अच्छे अखलाक दिखाओगे तो आपका भाई आपसे प्यार नहीं करेगा शुरू में सब को शौक लगेगा कि क्या हो गया इसको या बेतबे करने वाला उठता नहीं था खाने के लिए बुलाओ तो आता नहीं था अब यह दस्तरखान भी खुदी लगा रहा है पलेटे भी खुदी उठा रहा है किच्छन में भी लेके जा रहा है तो मां भी बोले कि बेटा मैं कर लूँगे नहीं मां आपने किया मां को क्या कहना है मां आपने किया जब मैं नहीं कर सकता था आज मैं कर सकता हूँ और बाब बेटों मैं काम करूंगा अगर हमारा एक नेचर ही नहीं है हम ऐसा करना जानते ही नहीं है हम तो अभी भी बैटके माँ को बोलते हैं हम इज़रा पानी लाना आप मेंसे कई माँ से पानी मंगते होंगे राइट और रॉंग हमीं पानी लाना हमीं क्या पानी पिलाने के लिए भै जब आप उटकर पानी नहीं भर सकते थे तो मा पिलाती थी ना मा तो दूद पिलाती थी जब हम रोते थे तो मा अपनी नेंद जाया करके अपना दूद पिलाती थी और हमें खाना किलाती थी आज तो हम बड़े हो गए आज पानी नहीं पी सकते माँ पानी लाना माँ ये लगाना ठीक है पका दिये सकते पानी तो पी सकते अगर माँ पका रही है तो दस्तरखान तो लगा सकते माँ को राजी करने में अगर हम कामयाब हो गए ना आपकी वह कुँसी जिन्दगी की रुकावाटे जो मा की दूर belong नहीं होगी बताओ आपको कुछ नहीं करना आपने जा कर खका हओ ampah को कहना और मा ये परेशानी है दूरा कर दो मैं झालन को बता रहा हूँ आपको वाली साब को कहना है, वाली साब कोप परेशानिया दुनिया में होती न, यहां फस गया, यह अटक गया, यह काम नहीं हो रहा, वो काम नहीं हो रहा, एडमिशन नहीं हो रहा, फला नहीं हो रहा, यह हजार किसम के मसाइल है, आपने जाकर अपने अबू को कहना, दूआ नहीं करवाना वो नहीं निकले तो अच्छा है तीके अब आप बो लो कि गल्फरेंट पट्टी नहीं है बाप से दूआ करा लूँ तो ये तो दूरस नहीं है ना बलकि केना पड़े बलकि ये से तो जान शुडानी है क्योंकि इन निगाओं को तमना रसूल पाक को देखने की है किसी और को नहीं जिसको देखने से अल्ला के रसूल ना मना किया है मैं उसको नहीं देखूँगा मेरी आँखों को किसका अंतिजार है रसूल पाक की जियारत का अंतिजार है इन आँखों को मैंने पाक रखना है साφ रखना है सजा का रखना है कि नाजाने कव आंका के जल्वे आ जाए तो यांके मेरी गंदी नही होनी चाहिए इन आँखों को एक ही तमना होनी चाहिए उन्हें नह देखा तो किस काम की है या आँखे तो यह समझाने के लिए में नर्श किया तो आप सरकार सलले लिए लिए की आरज़ और तमना होनी चाहिए ना तो वालिस साफ साफ दौा कराए मेरे सुनत मुझे कई दफा फर्माते हैं बाप की दौा बेटे के हक में कुबूल होती है बाप दौा कर दे ना बेटे के लिए जिनके मेरे माबाप नहीं है मुझे पता है माबाप ना होने से की बंदा बिए च्छत का होता है आप च्छत नहीं है मेरी च्छत नहीं है अलबता ये जरूर है को मुझे मेरे पीर का साया है अल्ला उसको सलामत रखे हम सब पर अल्लाप आगे साया दरास करें तो तुम ये घर जाए ना अपने वालिदें के हो जाए और आज से ये बड़ा चेंज आ जाए ये बड़ा चेंज आ जाए मैं आपको लंबा नहीं लेके जाता है कि यहां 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 यह कर दो सिर्फ इतना नियत लेके जाएं कि आज से हमारा हमारे वालिदेन के साथ attitude अबदिल हो जाएगा है को intention है आपकी हूँ कौन intention लेता है किसकी नियत बनती है कि इन्शाला आज से मेरे मेरे वालिदेन के साथ जो अंदाज attitude है रवया है वो positive हो जाएगा तो आप जी जैना याने हमारे तो यह ता मा को भी तू के अप आप पता नहीं क्या culture है मा को तू केते हैं या आप केते हैं मा तू इदार आजा तुम ये कर लो तो मा को भी आप ही केना चाहिए वालिद को भी आप ही केना चाहिए तो लोगों के साथ अच्छा वरता हो तो इसमें जब लोगों के साथ अच्छा वरता हो के बारी आएगी तो सबसे पहले माबाप की बाते करेंगे कि माबाप मैं शायद आपने सोशल मीडिया पर मेरा यह मैंने वाकिया बयान किया तर सुना होगा कि एक नोजवान के एक्सिडेंट हो गया और गारी में आग लग गई खतरनाक एक्सिडेंट हुआ गार एक्सिडेंट आपने शायद मेरे फेस्बूक को ये बाकिया सुना होगा वगर टॉपिक के रिलेटिड है जब लोगों ने उस नोजवान को निकाला तो वो बिल्कुल सभी सलामत था खराश तक नहीं आई थी एक जखम तक नहीं था तो लोग सुभान आल्ला माशाआल्ला कैने लिए क्या नेकी करते हो इसी पता है मनेकी क्या करूँगा आज तंका मिली थी माँ के हाथ में देकर आया हूँ और माँ ने दुआ दी थी अल्ला तेरी हफाज़त करे मुझे लगता है माँ की दुआ काम आगई तो अल्ला पाक हमें अपने माबाब के साथ उसने सुलू करने की इन से प्यार करने की तौफिक अता फ़र्म है दुस्री उम्दा अखलाक और अच्छी आदतों में अच्छा काम करना है अच्छे काम करें बुरे काम अब बुरे काम की बहुत डेfinitions हैं लेकिन अब ऐसा नहीं कि हम यहीं समझ आती है कि बुरा काम किसको बूलते हैं हमें समझ ऐसा बाती है हम जान के भी अंजाने बनते हैं आप इसे कोई भी गरम चाहिए हूँ नहीं पी लेता है या नहीं है हमेशा आप कलरिंग में समझ आती है खाने पीने में सबसब समझ आती है तो अच्छे बुरो की समझ आ जाती है तो अच्छे काम करने की आदत पेदा करे फिर मुसल्मान मरीज की यादत करना जब पता चले कि कोई मुसल्मान बीमार है तो उसकी यादत करना ये अच्छे काम और नेक आमाल और उसने अखलाक में शामिल है मुसल्मानों के जनाजों में शिर्कत और उनके पीछे चलना जो पता चले किसी मुसल्मान का जनाज़ा है तो आप जाएं जनाज़े में शिर्कत करें और अल्ला ने तवफिक दी है और कोई वजा नहीं है हो सकते तो कबरेस्थान तक जाएं हमने भी तो दुनिया से जाना है शायद हमें से भी यही तमन होगी यार मेरे जनाज़े में फिर लोग आएं अब हमी लोगों के जनाज़ों में नहीं जाएं तो तमन है क्या गरते तो पता चल जाता है अब है आप सोशल मीडिया पर आ गए ओ, वेरी सैड, वेरी सैड, अफ्सोस हो गया अरे भाई जनाजे में जाो ना यार यार इतना दूर कौन जागा तो तुम्ह Ming जनाजे में फिर को ना इगा आपका जनाज़ा क्या लोगों की घरों की चटों पर होगा definitely然 आपका भी میरा भी एक नाई की इंतकाल होना आपका भी इंतकाल होना है तो जितने जादा लोग नमाजे जनाजे में आएंगे इतनी जादा मेरे लिए द्वाई होंगी ना और जब हम जनाजे में शिर्कत कहरेंगे तो हमें भी तो फाइदा है ना अगर कोई मौमिन के नमाजे जनाज़ा में शर्कत करता है तो अल्दा पाक उस बंदा मौमिन जिसका इंत्काल हो गया उसको सबसे पिरे ये तवजिए थव फिर ता फरमाता है कि उसके जनाज़े में जितने मुसल्मान शरेक थे اللہ پاک سب کی بخشش فرما دیتا ہے ठीक है इसी तरह बुड़े मुसल्मान की ताजिम करना अल्ला अल्ला ये यार कर लो आप बुड़ा मुसल्मान ये जो ओल एज परसन जितने भी हमारे मुसलिम इनकी ताजिम करना और को इनकी खित्मत कर दी जो अपनी जवानी में किसी बुड़े आदमी की ताजिम करता है इस्जत करता है ना साथ देता है जो वो बुड़ा होगा ना अल्ला पाक उसके लिए एक नोजवान की ड्यूटी लगा देगा जो उसका ख्याल लखेगा अब हमारे आसपास परोस में देखे कितने बुड़े होते हैं अब अबाजी क्या ले ठीक हो दाट किदर चले गए हम मजाख उड़ाते चले जाते हैं तो अपने मतलब मजाख बनाते है बुज़र्गों का नहीं बनाना चाहिए बड़ी मतलब उसकी इज़त है जो इसलाम में बुड़ा हो गया ना इसलाम में जो बुड़ा होता है अल्ला पाक में उसकी बड़ी इज़त दी है उसकी इसलाम में बुड़ा पापाया है उसकी इसलाम और दीन में इज़त है हम उसकी इसक रिजचत नहीं करेंगे हमारी गल्ये में, अलाके में, महले में मस्चिद में कितने बुर्य होते हैं उ को तो हमारे घर में दादा होते हैं बिछारा कूर पूछता है दादा नाना को पड़े रहते हैं बिछारे कौने के ओपर क्यें क्यें कें कास्ते रहे थैं बज़ुर्गी आ गई है तो आप सब ने ये अच्छे अखलाग को और अच्छे किर्दार को इखत्यार करना है اور अल्ला करें कि हम अपने मुसल्मान बज़ुर्गों की ताजीम करें थीक है मुआफ कर दे मैं नहीं छोड़ूँगा समझता है किया है खुद को खुद नहीं समझता है आप माफ कर दो यह आद कर लो मेरे नोजवानों इस्पेशली यंग्स्टर माफ कर दो बदला बदला नाले अब दिमाग खराब हो गया है इदर इसका यह लड़ाईयां वो जगड़े यह प्टे यह तोर दूँँगा वो फोर दूँँगा अगर अतपड मारता गिर जाते हैं तो हमारा काम लड़ना नहीं है हमारा काम माफ करना है क्या है माफ करते है खुसर अफवा लापक कुरान करीम अपने हबीब से फर्मा थे खुसर अफ़ा ए हबीब माफ करना इख्यार कीजिए अल्लापक और ने करीम फर्मा इत्फ़ अबिल्यति ही आहसन इस सुनने वाले बुराई को बलाई से टाल अर इसने मेरे सथ गलत किया था तब ही तो कह रहें माफ कर दो इसने मुझे फ़ना चीज़ कही थी तब ही तो कह रहें माफ कर दो इसने बदसलू की कही थी तब ही तो कह रहें माफ कर दो आपको माफ करने काईस ले रहा है का आपको तकलिफ ही थी इत्फ़ अबिल्लती ही आहसन सुनने वाले बुराई को बलाई से टाल दे मेरे अखलाक अच्छे हो मेरे सब काम अच्छे हो मेरे अखलाक अच्छे हो मेरे सब काम अच्छे हो बना दो मुझे को तुम पाबन दे सुनत या रसूल ना बना दो अच्छा अच्छा अब एक डिटेल इमाम गजारी आले रहमान ना लिखी है वो डिटेल में आपके सामें बयान कर देता हूँ तब तब जो सुनियेगा अब क्या काम छोड़ना है अभी तो करने के काम थे ना अब मैं बता रहा हूँ क्या नहीं करना ठीक है इमाम गजारी रहमतुले ताला ले लिखते है खेल खूद बातिल चीज़े जो होती है गाना आलाते मुसीकी मुजिकल इस्टूमेंट गीबत चुगली रिष्टेदारों से बस्लूकी फखर तकबर गंदी बाते फोहश बाते ये बतकिसमती के साथ हमारे बहुत पहल गया है अब आपको क्या लगता है ये फिल्मों के बाते करना क्या अच्छी बाते होती है गंदी बाते होती है आप यानि आप ये समझगे ये एक नेक मुत्तकी परेज़गार lifelong आपके साथ बैठाऊ जिसको आप समझ़़एं के नेक आदमी है आप समझ़़एं नेक आदमी है अब उसके साथ कौन सी बात जो नहीं करेंगे सिंपल लाइन खीचते रहा हमें आपके कर अमें नहीं पता कौन सी बात सही है गलत है जो बात अब बाप क्या के नहीं कर सकते माँ क्या के नहीं कर सकते मस्जिद के इमाम क्या के नहीं कर सकते इसका मतलब वो बात कैसी होगी फोहोश बाते गंदी बाते ये फिल्मों की ड्रामों की गेर महरम ओरतों की अपने घर की बाते करते या अब दोस्तियां मारी हो जाते तो अपने बाप की अपने बाप की बुरा है गाव है मेरा बाप एक नमबर का कंजूस है तू बड़ा सकी आदमी आगया बगया क्यों कंजूस है पाल पोस्के बड़ा किया ये जो पूरा तुम्हारा जो वजूद ख़ड़ा है कंजूस ही से ख़ड़ा हुआ है बाप अगर मेरी एक बात ना माने बाप मुझे खर्ची ना दे तो मेरा बाप कंजूस हो गया खिला पिला के बड़ा करके यहां उनको इतना ख़ड़ा कर दिया तो मेरा बाप कंजूस नहीं है तो ये अजीब बेश्रम ओलाद होती है जो माबाप की बुरायां कर दिया दोस्तों में करते है मेरा बाप अजादत नहीं देगा एक नबर का सड़ू है माजला सुमा माजला अपने बाप को बुरा कहता है यह यह बेशरम अच्छा यह मैं आपको एक बात बता हूँ यह बेशरम लड़का है ना यह तो थे है कोई डाउट कोई डाउट है ये बेशर्म लड़का है जो अपने बाप का नहीं हुआ वा आपका क्या होगा सिंपल बात है बाप के इतने इसान थे माँ के इतने इसान थे सब भुला कर बेड़ गया एक बाप बाप ने मना कर दिया नहीं जाना दोस्तों के साथ अब यार बाप पर पता नहीं को ने जालिम है ड़कू है ड़कू मेरा बाप माजाला सुमा माजाला अच्छा ये लड़का अच्छा तो नहीं है ना ये तो ते है जो अपने बाप का नहीं हुआ प्यारे सब्वे वा आपका क्या होगा अपने इसे से दोस्ती क्यों रखी है जिसे अपने बाप की बुराया करता है जिसे इना आपने दो जूमले के दिया वो आपके भी खिलाब हो जाएगा यह बेशरम अंसान है यह स्थी खुद अपने इंट्रोटेक्शन दे दिया आपको देखो मैं यू हूँ मैं अपने माबाप का नहीं वा तेरा क्या होंगा इससे तो अपने इंट्रोटेक्शन दे दिया आपको जो अल्ला उसके रसूल का नहीं होगा वो हमारा नहीं हो सकता हम पर अल्ला उसके रसूल के कितने अहसानात है जो बंदा अपने रब और अपने प्यारे रसूल की नाफरमानिया करता है एहसान बुरा बैठा है वो आपका मेरा क्या बनेगा लहाज़ा ये एक लाइन है आपने दोस्ती किस से करनी है दोस्ती उस से करनी है जिसे देखकर तो मैं खुदा याद आ जाए जो दोस्ती नहीं है जो आपको जहन्नम और बुरायों की तरफ ले जाए या तु दोस्त नहीं है तु मेरा दुश्मन है दोस्त तो वो है जो मुझे माशाला आपको यह लोग लाए न दावत देदे के लाए न या आपके दोस्त है या राओ तो सभी बैठेंगे सुनेंगे अब आप यहाँ जाओगे तो जो आपको लाएं इनके घर में क्या फाइदा होगा अभी आप जाएंगे तो शायद आपके घर में दो दो फाइदे होंगे आप दी को अच्छा लगेगा तो फोहोश्क गंदी बाते ये नहीं करनी ये तो बहुत बूरी है धुन्या और आखरत में बरबादी है मैं जब धावत असलामे ही नहीं था ना मुझे उस्वत का पता है इक लड़का इतनी गंदी बाते करता था गालियां देता था मैं दावत असलामे ही बाते कर रहा हूं हमारी gathering होती थी उस gathering में हुए एक डड़का था नोज़ा बन था गालियां देता था उल्टी सीदी बाते करता था मुझे पता है जब कोई respectable तमीज वाली दावत होती थी न तो कहते हैं तर उसको मत लाना क्यों यार ये बतमीज आदमी यार गंदी जबान है तो मुझे उस पता है नहीं दावत इसलामे में नीता मुझे तफसे पता है कि जिनकी जबान गंदी होती न इन्हें अच्छे लोग अपने पास नहीं बिठा दे जबान को साफ सुत्रा रखे इज़त तो तमीज वाली देखे लोग आपकी विज़त करेंगे इसी तरह जुम से बचे और इमाम गजाली लिखते है नीज जिसे भी इसलाम ने हराम करार दिया इसे बचना यह अच्छी अखलाग है और रसूल पाक अन्हें हमें इसकी तालीम दिये नबी पाक अन्हें की तो हमारे लिए रसूल पाक अन्हें की जिन्दगी में पेरवी है यह हमारे लिए रॉल मॉडल है मेरे प्यारे स्थाई भायो बंगला देश में इसकी चिटागांग में जो आप जमा हैं और जो स्टूडेंट्स और प्रोफेशल्स और इस तरह आपकी कॉलेजीज़ आपकी यनिवरसिटीज़ एं आपके एडुकेशन इंस्टिटूशन हैं जब आप वहां जाते हैं और आप नबी पाक वे हम की सीरत पर अमल करते हैं हैं आप उनके किरदार पर अमल करते हैं तो आप सोचिए कि उस जगह पर किस कदर काम की जरूरत है जहां आप जाते हैं। कितनी बुराया हो तीन जगाओं पर। मैं भी युनिवर्सिटी पर पढ़ाऊं। मैंने भी कॉलेजिस का मूँ देखा है। मुझे वहां का माहौल पता है। मैं तीस साल पुरानी बाते का रहा हूँ आपसे। आप तीस साल के अंदर तो कितना वर्स्ट हो गया ना। बहतरी तो नहीं आई है। मीडिया ने फिल्मे ड्रामों ने और तबाई कर दिये। और हमारा दिमाग खराब कर दिया है। हम भी समगते हैं कि तीन घंटे में यह सारा बदल जाता तो मैं भी बदल जाओंगा। तब्दील यह तीन घंटे में नहीं आती। तीन घंटे में फिल्में बनती है। तीन घंटे में जिंदगी वह जो आपके बालिस साब की है। जिन्देगी हुआ जो आपके जादा की है 35-40 साल लगते हैं जिन्देगी बनने में ये ओवरनेट कुछ भी नहीं हो जाता का आध भी जाला कल पोदा निकलेगा परसु दरख बन जाएगा और चार जिन के अब फल देना शुरू कर देगा अगभी देखा है नहीं होता 30-40-40 साल लगते हैं सिंसेरिटी चाहिए इमानदारी चाहिए महिनद चाहिए लगन चाहिए मैं आखिर में आप नोजवानों की तालुक से बात करता हूँ इसमस्द सबसे बड़ा प्राप्लम नोजवानों के रोज़गार का है राइट? पढ़ रहे हैं पढ़ाई रोज़गार के लिए पढ़ाई किसी और चीस के लिए नहीं है यार क्या स्कॉप है? स्कॉप मिंस आमदनी कहां ज़ादा है डिसकॉशन यही है आपकी? राइट और रॉंग? यही है यार क्या करेंगे? माबब के भी यही है जॉब तलाश करती है दुनिया में जॉब कितनी मिलेंगी? अच्छा पिर आप पढ़ रहे हो तो आपको लगता है यार मैं पढ़ाई से फारिग होंगा तो मुझे कमस कहां दो डाइ लाग की तो जॉब मिली जाएगी लाग डेड लाग की कुछ नहीं आप करेंगे से पचास साथ सतर हजार दो मिली जाएगे शुरू में गुजारा दो लेकिन जब भी आप जॉब लेने जाओगा आपको पहला सवाल करेंगा है भी एनी एक्सपिरियंस? तो आप उसका मूँ देखोगा अभी तो पढ़ाई से फारिग वाँ तजर्वा कहां से लाँ? ओ सॉरी सॉरी वी नेड एक्सपिरियंस परसन तेंक यू अब बाहर इतना सा तर्बूसे सा मूँ लेकर निकलो गया आप अब एक्सपिरियंस कहां से लाएं? टेक टाइम तो आपके एक एक एक्सपेक्ट एशन है वो हर जगा पूरी नहीं होगी जॉब बड़ी जॉबे कम होती है छोटी जॉबे ज़ादा होती है किसी भी फैक्टरी में सुपरवाइजर एक होता है लेबर पांस होती है सी ओ एक होता है यह एक ही होते है यह पॉस्ट इतनी असानी से नहीं मिला करती है मैं तो हरे को मशवरा देता है इमामत कोर्स कर लो नुक्री गहीं नहीं जाती मस्जिश समभा लो वैसे ही भी आप करेते हैं कि इमाम पढ़ा लिखा होना चाहिए इमाम को पढ़ा लिखा हो वो तो वैसे पढ़ा लिखा है इमाम तो आप पढ़े लिखे इमाम ना बन जाओ मस्जिश हम बना का दे देंगे जाओ नमाजे पढ़ाओ आपको भी फीचर मदीना मदीना कौम को भी फीचर मदीना मदीना तो आप को मैं दर्खास ये करूँगा कि अपने रोजगार का जहन बनाए, कारोबार का जहन बनाए, छोटा मोटा बिद्नित कैसे होगा, आप बिद्नित के लिए इन्वेस्टमेंट चाहिए से यस जिब काली नो पैसा नो माल नो माल, नो दमाल क्या करेगा आपके पाद पैसा नहीं है, मगर आपके पास अगर वक्त है, एक्सपिरियंस है, इमान दरी है, शराफत है, तो जिसके पाद पैसा है न वो खुद धून कर आपके पास आ जाएगा, ये मेरी, मैं आपको अपना एक्सपिरियंस share कर रहो हमारे नोजवानों में मेहनत नहीं करनी है अगर आप इमान क्योंकि जो भी पैसा आपको investment लगाएगा मेरे प्यारे स्लाइम भायो वो अपना पैसा जाया तो नहीं नहीं न करेगा उसको सबसे पहरे देखनी है कि आपको वो इस काम के करने का तजर्बा है लैट मिंस आपके अंदर skills है या नहीं है फिर आपके अंदर इमानदारी वो देखेगा फिर आपके अदर मेहनत देखेगा अब यह उटता ही नहीं है यह क्या काम करेगा मेरे पैसे फिल्टर कर देगा ना राइट और रॉम कोई भी नहीं लगाएगा मैंने आपको चार पांद बाते बताई हैं इसको पकर ले इंशाला कभी बेरोजगार नहीं रहेंगे दुनिया में कई ऐसे लोग है जिनके पाथ इंवेस्टमेंट है मेंट पावर नहीं है राइट कई ऐसे जो खुद मेंट पावर बने हुएं पर दे डॉंट है इनी इंवेस्टमेंट मगए यह दब दोनों मिलते हैं तो कोई नहीं को ट्रेडिंग शुरू हो जाती है तो आप यह चीज़ याद रखिएगा अब चुक्छे स्टूडन्स थे तो मैंने आपको कुछ आपके भी फिल्ड की एक तो बाते बयान कर दी है अल्लापक अमल करने की तौफिक अटा फर्माएं सल्लू अलालह अलालह अलाह मुहम्म्म कर दो आपके अलाह मुहम्म